हेलो बच्चों, welcome to our channel. मेरा नाम श्रेष्ठ गुप्ता है और मैं आप लोगों को आज Sainik School की सीट मैट्रिक्स के बारे में बताना चाह रहा हूं। और सीट मैट्रिक्स क्या होता है वो भी समझ समझ जाएंगे हम। सबसे पहले हमें क्या करना है, हमें टाइप करना है Sainik School E counselling. जैसे आप Sainik School E counselling करके क्लिक करोगे, आपको ये जो सबसे पहला वाला ऑप्शन दिख रहा है जिसमें वेबसाइट का नाम दिया है Sainik school dot N C O G dot G O V dot in, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। ये खुलते ही आप मेन वेबसाइट पे आ जाओगे, जिस वेबसाइट पे आपको E counseling करना है। यहाँ पर आपको ऊपर साइड में जाना है स्कूल इंफॉर्मेशन में। इस स्कूल इंफॉर्मेशन में आप सीट मैट्रिक्स पे क्लिक करना और यहाँ पर अगर आप क्लास नाइन्थ में हो तो आप क्लास नाइन्थ का कर सकते हो। हम क्लास सिक्स की बातें कर रहे हैं तो हमें क्लास सिक्स में क्लिक करना है और क्लास सिक्स में हमें दो टाइप के Sainik Schools के बारे में मिलेगा। इस वीडियो में मैं पुराने जो एक्चुअल Sainik Schools है उनके बारे में बताने वाला हूं, इसलिए मैं पुराने Sainik Schools को सेलेक्ट कर रहा हूं। आपको न्यू Sainik Schools के बारे में जानना है तो आप न्यू Sainik School सेलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पर जब मैं सर्च करता हूँ ये चीज तो मुझे क्या दिखता है कि भैया Sainik School जो टोटल 33 Sainik Schools हैं उनमें क्या क्या मैट्रिक्स है। मैट्रिक्स, अब सीट मैट्रिक्स का मतलब समझो क्या होता है। सीट मैट्रिक्स का मतलब कि किस Sainik School में कितने जनरल के सीट हैं, कितने OBC के सीट हैं, कितने ST/SC के सीट हैं, कितने डिफेंस के सीट हैं, कितने गर्ल्स के सीट हैं, कितने बॉयज के सीट हैं, सारा डिटेल यहाँ पर दिया हुआ है। आपको कहीं और जाने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर बेचारे Sainik School वालों ने ये पूरी सुविधा दी है, तो मुझे तो बहुत अच्छा लगा ये सिस्टम देखकर, ताकि आप लोगों को कहीं भी दूसरे वेबसाइट पे, दूसरे यूट्यूब पे कहीं भी जाने की जरूरत नहीं है। कोई भी कितना भी ज्ञान दे रहा है उसकी जरूरत नहीं है। आप चुपचाप यहाँ वेबसाइट पे आइए, सारा डेटा यहाँ पर दिया हुआ है। यहाँ पर आप देखो, ध्यान से देखोगे तो आपको दिखेगा कि देखो मैं सारे Sainik Schools का बारी बारी से करा रहा हूं, आप अपना Sainik School के लिए फॉरवर्ड कर सकते हैं। Sainik School state वाइज इसमें दिया हुआ है। स्टेट मतलब पहले ए नेम के स्टेट जैसे आंध्र प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, असम, फिर उसके बाद बी, बी फिर सी, फिर डी, ऐसा करते हुए अल्फाबेटिकल ऑर्डर में स्टेट्स के हिसाब से दिया है। अगर आप जैसे फॉर एग्जांपल छत्तीसगढ़ से बिलोंग करते हो तो आप थोड़ा आगे फॉरवर्ड करोगे तो छत्तीसगढ़ आ जाएगा। आप अगर तमिलनाडु से बिलोंग करते हो तो एकदम ही लास्ट में चले जाओ, ताकि आपको टी लास्ट में मिलेगा। तो यहाँ पर हम फटाफट से देखते जाते हैं क्या सीट का सीन चल रहा है। देखो सबसे पहले Sainik School काली कालीकिरी के लिए अपन देख रहे हैं। यहाँ पर आप देखोगे तो जो हमारा Sainik School कालीकिरी है, आंध्र प्रदेश का Sainik School है। क्लास सिक्स के लिए देखेंगे तो बॉयज के केस में एससी के छह सीट हैं, एसटी के तीन सीट हैं, OBC के आप देखोगे तो होम स्टेट के OBC के इलेवन सीट्स हैं और अनरिजर्व जो होम है, मतलब अनरिजर्व मतलब जनरल के लिए, मतलब अनरिजर्व का मतलब आप समझते हो ना, जिसमें कोई भी रिजर्वेशन नहीं है, उसमें ST/SC/OBC भी आ सकते हैं और उसमें जो जनरल है वो भी आ सकते हैं, लेकिन ST/SC और OBC के जो सीट्स हैं उसमें जनरल नहीं जा सकता है। उसके बाद आप देखोगे तो होम के डिफेंस में पांच सीट हैं, फिर अदर स्टेट में तीन सीट, अदर स्टेट में एससी का तीन, एसटी का दो, OBC का पांच और अनरिजर्व है सेवन। तो उस नजरिए से आप देखोगे तो टोटल टोटल आपको मिल जाता है सिक्सटी सीट्स हैं Sainik School कालीकिरी में। कालीकिरी में गर्ल्स के लिए टेन है, बॉयज के लिए सिक्सटी है। अब मैं हर एक का एक एक करके बताऊंगा तो बहुत ज्यादा टाइम कंज्यूम हो जाएगा, तो हम एक काम कर सकते हैं कि मैं धीरे धीरे करके ये जो पूरा डेटा दिया है इसको नीचे स्क्रॉल करता जाता हूं और आप जहां पर भी आपका Sainik School मनपसंद का आएगा वहां पर आप पॉज करके डेटा देख लेना, ठीक है। धीरे धीरे जाते हैं। यहाँ पर आप देखोगे तो Sainik School कोरुकोंडा का डेटा यहाँ पर दिया हुआ है, ये वाला, ये Sainik School कोरुकोंडा का बॉयज का है, उसके बाद Sainik School कोरुकोंडा का गर्ल्स का ये रहा। आगे बढ़ने पे हम आते हैं अरुणाचल प्रदेश में ईस्ट सियांग में। तो Sainik School ईस्ट सियांग के बॉयज में आप देख लो, होम स्टेट के S T, S T, OBC, unreserved, defence सबका दिया है। फिर अदर स्टेट के बारे में दिया हुआ है कि कितने सीट्स अवेलेबल हैं। टोटल सिर्फ 50 सीट हैं ईस्ट सियांग में और गर्ल्स के लिए सिर्फ 10 सीट हैं। इसी तरीके से मूव ऑन करते हैं हम आगे नेक्स्ट पे गोलपारा, Sainik School गोलपारा जो कि आसाम में है, क्लास सिक्स के लिए बॉयज का टोटल सीट्स आपको मिल जाता है 84 और गर्ल्स का अगर आप देखोगे तो टोटल सीट आता है 10। 84 में आपको देखो वैरायटी पूरे दे रखे हैं, आप ध्यान से रीड कर सकते हो यहाँ पर वीडियो को पॉज करके। अगला आता है Sainik School गोपालगंज। अगर गोपालगंज की बात करूं तो गोपालगंज बिहार में है और बिहार में आप जानते हो ऑलरेडी दो Sainik Schools हैं, एक है गोपालगंज और एक है नालंदा। गोपालगंज का डेटा आप देख सकते हो यहाँ पर टोटल 70 यानी कि 70 सीट्स हैं और गर्ल्स के टोटल 10 सीट्स हैं। फिर मूव ऑन हम करते हैं आगे तो हमको दिखता है Sainik school Nalanda. Sainik school Nalanda Bihar में है और इसमें टोटल होम स्टेट के मिलाकर और अदर स्टेट के मिलाकर टोटल 74 सीट्स आती हैं। यहाँ पर आप देखो होम स्टेट में अनरिजर्व्ड अच्छा खासा है, 21 सीट्स होम अनरिजर्व में, it's a big amount. OBC में 14 है जो कि सेम टू सेम है गोपालगंज की तरह, तो टोटल 74 हो गए बॉयज के लिए और गर्ल्स के लिए टोटल हो गए 10। आगे बढ़ने पे हमको मिलता है Sainik School अंबिकापुर, वही स्कूल अंबिकापुर जहां पर से मैं खुद पढ़ाई किया हूं, मैंने खुद Sainik School अंबिकापुर से अपनी स्कूलिंग कंप्लीट की है और वो है छत्तीसगढ़ में, तो मैं भी छत्तीसगढ़ का ही रहने वाला हूँ। अ, मेरा एडमिशन आई थिंक 2009 में हुआ था Sainik School में, तो बहुत मजा आता था। कभी और कहानी बताऊंगा, पहले ये पूरा डेटा देख लेते हैं। इसमें आप देखोगे तो टोटल 90 सीट्स हैं, मतलब काफी अच्छा खासा सीट है, अमाउंट है Sainik School में अंबिकापुर में। जब मैं अंबिकापुर में था उस टाइम पे हमारे पास 76 सीट्स होती थी टोटल, अभी बढ़ के वो 90 पहुंच गई हैं। अ, मेरा सिलेक्शन हुआ था तब 76 थी, मेरे भाई का जब सिलेक्शन हुआ था उस टाइम पे आई थिंक 80 के आसपास हो गया था अमाउंट, और वो धीरे धीरे बढ़ते बढ़ते अब 90 हो चुका है। गर्ल्स के लिए आप देखोगे 10 सीट्स है Sainik School अंबिकापुर में। Moving on to the next Sainik school which is Sainik school Balachadi. Balachadi जो है वो गुजरात में है, गुजरात में एक ही Sainik School है, जैसे छत्तीसगढ़ में एक था। टोटल यहाँ पर आप देखोगे तो बॉयज के 95 सीट्स हैं, which is a very huge amount as compare to other Sainik schools. Girls का सिर्फ 10 सीट्स हैं बालाचाडी में भी। उसके बाद आप जाओगे तो बालाचाडी से मेरे एक टीचर थे Sainik School अंबिकापुर में, I don't recall his name, I think M K T sir something something, Tripathi sir, okay.
तो क्यों ही बता रहा हूँ ये कहानी, आगे बढ़ते हैं हम लोग। कुंजपुरा की बातें देख लेते हैं। Sainik school Kunjpura, Sainik school Kunjpura जो है वो हरियाणा का है। हरियाणा का टोटल बॉयज में सीट्स है 108, जो बहुत ज्यादा है। पहली बार हमने अभी देखा कि 100 से ऊपर की सीट्स बॉयज के लिए मिल रही है। गर्ल्स का भी आप देखो 10 का था नॉर्मल एवरेज, अभी 12 है हरियाणा में, यानी कि कुंजपुरा में। नेक्स्ट आता है फिर से हरियाणा का ही Sainik School रिवारी। तो हरियाणा में भी दो Sainik School है जैसे बिहार में थे। और आप देखोगे हरियाणा और बिहार में Sainik School का क्रेज बहुत ज्यादा है। हमारे जो टॉपर्स का जो लिस्ट हमने निकाला था, जो बच्चे हमसे पढ़े हुए थे उनका आपने देखा होगा टॉपर्स का लिस्ट, उसमें ज्यादातर बिहार के ही स्टूडेंट्स थे। और अगर आप चैनल पे नए हो तो मैं आप लोगों को बता दूं, हम Sainik School की फुल प्रिपरेशन ऑनलाइन कराते हैं। सिर्फ फोर्टीन हंड्रेड रुपीज में पूरे साल का कंप्लीट सिलेबस हम कंप्लीट कराते हैं, एक महीने का नहीं पूरे साल का, ठीक है। तो इतने में हमने टॉपर्स दिए हैं, हमने तीन टॉप थाउजेंड रैंकिंग के बच्चे दिए हैं, हमने 200 से ऊपर मार्क्स दिए हैं 48 बच्चों का। तो इस तरीके से हमारा ट्रैक रिकॉर्ड बहुत अच्छा है। आपको अगर Sainik School का प्रिपरेशन करना है, RMS का प्रिपरेशन करना है या Navodaya Vidyalaya का प्रिपरेशन करना है तो हमारा ऐप आप डाउनलोड करिए, Edu Mansion, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, और आप चाहें तो प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं, हम आपको फुल प्रिपरेशन वहां पर करा देंगे। रेवारी में आप देखेंगे हरियाणा में तो बॉयज जो हैं वो टोटल 90 हैं और गर्ल्स जो हैं वो 10 सीट्स हैं टोटल। फटाफट आगे बढ़ते हैं हम ताकि वीडियो ज्यादा लंबी ना हो जाए। हम यहाँ पर सिंपली देख सकते हैं कि अगला आता है सुजनपुर तीरा। सुजनपुर तीरा हिमाचल प्रदेश का है और हिमाचल प्रदेश के Sainik School में 99 सीट्स हैं टोटल बॉयज के लिए। यहाँ पर पूरा मैट्रिक्स दिया हुआ है, ST/SC सबका, होम state के लिए अलग, अदर state के लिए अलग, वो आप आराम से यहाँ पर वीडियो पॉज करके देख सकते हैं। गर्ल्स के लिए यहाँ पर भी 10 सीट्स ही हैं, मुझे लगता है एक एवरेज बना दिया गया है हर Sainik School में 10 गर्ल्स का। फिर आता है Sainik School नागरोटा जो कि है जम्मू एंड कश्मीर से। यहाँ पर अगर बॉयज का सीट देखोगे तो काफी कम है, 55 है सिर्फ, और गर्ल्स का 10 है। तो गर्ल्स का अच्छा खासा है compare to other Sainik schools, but boys में बहुत कम है जम्मू कश्मीर में। Sainik School तिलिया की बात करते हैं, तिलैया बहुत क्लोज है, मेरे खुद के क्लोज है, क्योंकि Sainik School अंबिकापुर हमेशा कॉम्पीट करता था Sainik School तिलैया से। और Sainik School तिलैया 22 इयर्स तक से चैंपियन था बास्केटबॉल में, और हमने, मेरे बैच ने, मतलब जब मैं Sainik School अंबिकापुर में था तो हमने उसको हराया था, तो it was a world, it's kind of record. तो तिलैया से एक अच्छा रिलेशन है। झारखंड से भी अच्छा, झारखंड में तिलैया आता है। और यहाँ पर आप देखोगे टोटल 139 सीट्स हैं, ह्यूमंगस, मतलब इतने बच्चे एक साल में सेलेक्ट होते हैं, which is a very big amount. और गर्ल्स में भी आप देखो 16, तो आप देखोगे तो तिलैया में काफी सारा सीट्स अवेलेबल है। आगे बढ़ते हैं हम Sainik School बीजापुर में। बीजापुर जो है वो कर्नाटका में है और कर्नाटका में भी दो Sainik Schools हैं, बीजापुर है और एक कोडागू है। बीजापुर में आप देखोगे तो टोटल 103 बॉयज हैं, जो कि ये भी अच्छा खासा अमाउंट है, और गर्ल्स में 12 सीट्स हैं। सीट मैट्रिक्स आप Catogary वाइज आराम से वीडियो पॉज करके देख सकते हैं। कोडागू में भी आप देखोगे तो टोटल Sainik School, कोडागू में टोटल सीट जो है 90 बॉयज के लिए क्लास 6 में, और गर्ल्स के लिए टोटल 10 है। फिर आगे बढ़ते हैं कजाकुटम में, Sainik School कजाकुटम केरला में है, और यहाँ पर आप देखोगे तो 91 सीट्स हैं टोटल और 10 सीट्स हैं गर्ल्स के।
रीवा जो कि Sainik School मध्य प्रदेश में है, रीवा भी काफी क्लोज है टू माई हार्ट क्योंकि हम Sainik School रीवा घूमने जा चुके हैं Sainik School अंबिकापुर के साइड से। होता क्या है कि Sainik School आप सेलेक्ट हो जाओगे तो आपको भी एक Sainik School से दूसरे Sainik School घूमने का मौका दिया जाता है, कई बार लेके जाते हैं स्कूल वाले। तो मध्य प्रदेश में जो Sainik School रीवा है, यहाँ पर टोटल सीट्स हैं चालीस, काफी कम सीट्स हैं। गर्ल्स का सीट्स है टेन, तो यहाँ पर गर्ल्स और बॉयज का रेशियो थोड़ा बेटर है बाकी Sainik School के कंपेरिजन में। यहाँ पर आप फिर चंद्रपुर पे आते हैं। चंद्रपुर जो है वो महाराष्ट्र का Sainik School है। महाराष्ट्र में भी दो Sainik School हैं, चंद्रपुर और सतारा। तो चंद्रपुर में आप देखोगे बहुत कम सीट्स है, गर्ल्स के लिए दस है और बॉयज के लिए 95 है। पता नहीं यहाँ पर इन्होंने उल्टा क्यों डाल दिया है, पहले गर्ल्स का डाल दिया फिर बॉयज का डाल दिया है। फिर इसके बाद आप देखोगे तो Sainik School सतारा आता है, वहाँ पर महाराष्ट्र जो है, महाराष्ट्र का ही है वो भी, और वहाँ पर बॉयज है नाइन्टी टोटल और टेन गर्ल्स के लिए सीट्स हैं। आगे बढ़ने पे आप देखोगे तो Sainik School इम्फाल की बात कर लेते हैं। इम्फाल जो है मणिपुर में आता है, मणिपुर की कैपिटल जो है इम्फाल है। यहाँ पर आप देखो बॉयज जो है टोटल 83 हैं और गर्ल्स जो है वहाँ पर 10 सीट्स अवेलेबल हैं। आगे बढ़ने पे Sainik School चिंगचिप आता है विच इज फ्रॉम मिजोरम, और मिजोरम में आप देखोगे तो यहाँ पर 50 टोटल सीट्स हैं और 10 जो है टेन गर्ल्स का सीट है, बॉयज का 50 और 10 गर्ल्स का। फिर आता है Sainik school Punglwa which is from Nagaland, और नागालैंड के यहाँ पर 95 बॉयज का सीट्स है। यहाँ पर आप देखो OBC के लिए जीरो रिजर्वेशन है विच इज वेरी वियर्ड, क्योंकि आप जब भी नॉर्थ ईस्ट में जाओगे जो सेवन सिस्टर्स का स्टेट है, चाहे मणिपुर चले जाओ चाहे मिजोरम चले जाओ, आप देखोगे कि मिजोरम में भी देखो OBC का ठीक कम है मतलब, है ना, बट यहाँ पर आप नागालैंड का देखो यार OBC का एकदम ही जीरो सीट दे दिया है because of the demographics. वहाँ पर OBC बहुत कम होते होंगे आई गेस, इस वजह से शायद वहाँ पर OBC को uh, नहीं दिया गया है रिजर्वेशन। 95 बच्चे हैं टोटल वहां पर, बॉयज में, गर्ल्स में 10 है। आगे बढ़ने पे हमें मिलता है Sainik school Bhubaneswar. Bhubaneswar is the capital of Odisha, और उड़ीसा में टोटल यहाँ पर 108, 108 बच्चों का, 108 हिंदुइज्म में बड़ा इंपॉर्टेंट नंबर माना जाता है, तो ये 108 लकी नंबर एक तरीके से हो गया, जो कि टोटल सीट्स है भुवनेश्वर में। गर्ल्स के लिए 12 है सीट्स। उसके बाद आप आते हैं Sainik School संबलपुर में। संबलपुर उड़ीसा का है, तो उड़ीसा में भी देखो दो है, हरियाणा में दो, बिहार में दो, महाराष्ट्र में दो, उड़ीसा में दो, तो ये चार स्टेट्स में आपको पता चल गया कि दो दो Sainik Schools हैं। तो यहाँ पर आप देखोगे तो बॉयज 50 हैं सिर्फ और गर्ल्स 10 हैं। फिर आगे बढ़ते हैं Sainik School कपूरथला में। कपूरथला जो है वो कि पंजाब का है, और यहाँ पर बॉयज की सीट है टोटल 90, गर्ल्स की सीट है टोटल 10। और फिर आगे बढ़ते हैं अपन Sainik School चित्तौड़गढ़ पे। चित्तौड़गढ़ पे जाने से पहले एक सेकंड में चेक कर लूँ कहीं रिकॉर्डिंग रुक तो नहीं गई है। हाँ जी, रिकॉर्डिंग अच्छी चल रही है। आई गेस आप लोगों को ये चीज़ बेटर दिख रहा होगा, मुझे इसको और जूम कर लेना चाहिए था, बट अब जैसा हो गया वैसा ही करते हैं। चित्तौड़गढ़ राजस्थान का है, यहाँ पर देखोगे देखोगे आप तो बॉयज जो है टोटल टेन नाइन्टी है, गर्ल्स जो है टोटल टेन है। फिर आता है Sainik School झुंझुनू जो कि राजस्थान का है, तो राजस्थान में भी दो Sainik Schools हैं, बॉयज टोटल हैं 90, गर्ल्स की सीट है 10। आगे बढ़ते हैं हम लोग Sainik School अमरावती नगर, अमरावती नगर तमिलनाडु में है, और यहाँ पर 98 बॉयज और 11 गर्ल्स का सीट है। रिजर्वेशन यहाँ पर दिए हुए हैं, आप यहाँ पर वीडियो पॉज करके देख सकते हैं। फिर आता है Sainik School झांसी जो कि उत्तर प्रदेश का है, और इसमें टोटल सीट्स हैं 80, गर्ल्स की सीट्स है 10। फिर Sainik School मैनपुरी है जो कि ये भी उत्तर प्रदेश का है और उत्तर प्रदेश में तीन Sainik Schools हैं। बड़ा इंटरेस्टिंग है, उत्तर प्रदेश की पॉपुलेशन भी बहुत ज़्यादा है, इसलिए शायद तीन Sainik Schools दिए हैं। मैनपुरी में आप देखोगे तो अस्सी अस्सी बॉयज़ के हैं, गर्ल्स के टेन हैं। और फिर एक और Sainik School अमेठी जो कि वो भी उत्तर प्रदेश का है, तो उत्तर प्रदेश में टोटल तीन Sainik Schools हैं, उनमें बॉयज़ का नंबर है एटी और गर्ल्स का नंबर है टेन। और फाइनली हमारे पास लास्ट के दो बच गए, जो कि एक है Sainik School घोड़ाखाल जो कि उत्तराखंड से है, उत्तराखंड में प्रेजेंट है, जहां पर टोटल सीट्स बॉयज की सेवेंटी है, गर्ल्स की टेन है। और लास्ट है हमारा Sainik school Purulia which is from the West Bengal, जहां पर बॉयज का अमाउंट है सेवेंटी, गर्ल्स का अमाउंट है टेन। अगर मैं देखूं यहाँ पर तो लगभग लगभग टाइम जो है वो बारह तेरह मिनट हो चुका है, तेरह चौदह मिनट। तो आई थिंक वीडियो ऑलरेडी लंबी हो चुकी है, तो मैं ज़्यादा डिस्कस नहीं करता हूँ, मैं बस आपको इतना समझा देता हूँ कि यहाँ पर आपने जो भी देखा ये पूरा का पूरा सीट मैट्रिक्स था। यहाँ पर प्रॉपर बताया गया है कि किस Sainik School में कितने गर्ल्स और बॉयज का सीट है और उसमें भी कितने होम स्टेट और अदर स्टेट में सीट है, और होम स्टेट में भी category wise S T, S C, O B C और अनरिजर्व प्लस डिफेंस में कितने कितने सीट्स हैं। आई थिंक आप लोगों को आपका Sainik School मिल गया होगा और आप लोगों को ये बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो लगी, इन्फॉर्मेटिव लगती है तो ये चैनल सब्सक्राइब कर लो भैया, इन्फॉर्मेशन नॉलेज फ्री का मिल रहा है तो आई डोंट थिंक कि you should miss this channel. आप ऐप हमारा लिंक से डाउनलोड कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, कमेंट में भी लिंक आपको पिन मिल जाएगा, जहां पर से आप हमारा ऐप डाउनलोड करके हमारा कोर्स परचेस कर सकते हैं। अगर नहीं करना चाहते हैं तो भी ऐप को डाउनलोड करें, वहां पर फ्री मटेरियल भी है जिसको आप यूज कर सकते हैं अगर आपके पास परचेस करने की इच्छा नहीं है तो भी। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, देखते रहिए श्री की क्लास। जय हिंद, टाटा, बाय बाय।